हेलो एवरीवन वेलकम बैक टो माई चानल बेबी और मॉम लाइफ स्टाइल फ्रेंड्स प्रेग्नेंसी में नॉर्मल डिलीवरी का होना बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टन होता है क्योंकि बहुत से लोगों को लगता है इस से उनकी बॉडी में बिल्कुल भी चेंजमेंट नहीं आता है और उनकी लाइफ स्टाइल बिल्कुल इजी रहती है तो फ्रेंड्स आपकी डिलीवरी नॉर्मल हो इसके लिए बच्चे दानी का मुझ खुलना बहुत ज़्यादा इंपोर्टन होता है और बहुत ज़्यादा जरूरी भी होता है आज हम इसी से रिलेटेड बात करने बाले हैं बड़ उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले साथी बेल आइकन को प्रेस कर ले आपको बताते हैं कि बच्चे दानी का मुझ किस हफते से खुलना सुरू हो जाता है जैसा कि हम सब को मालूम है कि प्रेगनेंसी के 49-40 हफते होते हैं तो 49 हफते में बच्चे दानी का मुझ कुलना स्टार्ट हो जाता है यानि कि हलका हलका सा खुलने लगता है क्योंकि delivery के 5-6 दिन पहले से ही धीरे-धीरे cervix का मुझ खुलने लगता है इसलिए pregnancy के last time पर डॉक्टर आपको हर हफते check-up के लिए बुलाते हैं और pregnancy के 38 या 49 हफते में डॉक्टर आपको finger test करते हैं क्योंकि इस test से ही पता चलता है कि बच्चे दानी का मुझ खुला है या नहीं या फिर अभी time है अगर आप 38 से 40 हफते के बीच डॉक्टर के पास जाती हैं तो आप उनसे पूछ कर confirm भी कर सकती हैं कि आपकी delivery में अभी कितना time बचा है तो आपको समझ में आ गया होगा कि 49 वे चालिस वे हफते में सर्विक्स का मुझ खुलना सुरू होता है और कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करके बताएं और अच्छा लगा हो तो like and share जरूर करिएगा प्रेगनेंसी से related और वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल baby and mom lifestyle पर विजिट कर सकते हैं और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करने साथ ही बेल आइकन को प्रेस करने थैंक्यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ अब तक के लिए बाए बाए